नमस्कार, जोहार, मैं कृष्णा गुप्ता। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। दिल्ली गए रघुवर दास, बीजेपी के सभी पदों से देंगे इस्तीफा। 31 अक्टूबर को ओडिशा के राज्यपाल पद की लेंगे शपथ। पूर्व मुख्यमंत्री और रघुवर दास आज 26 अक्टूबर दिल्ली गए हैं। दिल्ली में वो वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात करेंगे। इस दौरान वो पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा देंगे। रघुवर दास को ओडिशा का राज्यपाल मनोनीत किया गया है। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत आज दिल्ली के लिए रवाना हो गए। दिल्ली में वो बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात करेंगे। उन्हें पार्टी की सदस्यता से इस्तीफा सौंपेंगे। बता दें कि रघुवर दास को ओडिशा का राज्यपाल बनाया गया है। 31 अक्टूबर को वो ओडिशा के राज्यपाल के रूप में शपथ ग्रहण करेंगे। बता दें कि झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास वर्तमान में बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। राज्यपाल बनाए जाने के बाद वो पार्टी से इस्तीफा देने के लिए दिल्ली गए हैं। संभावना जताई जा रही है कि दिल्ली में रघुवर दास पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के अलावा अन्य बड़े नेताओं से भी मुलाकात कर सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात होने की संभावना जताई जा रही है। रांची पुलिस को मिले 12 नए स्कॉर्पियो। हॉकी टूर्नामेंट में खिलाड़ियों के मूवमेंट को करेगा स्कॉट। 19 लाख रुपए प्रति वाहन की हुई खरीदारी। कल से 5 नवंबर तक राजधानी रांची में हो रहे एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी महिला हॉकी में खिलाड़ियों के मूवमेंट को स्कॉट नए स्कॉर्पियो से की जाएगी। पुलिस मुख्यालय की ओर से रांची पुलिस को 12 स्कॉर्पियो वाहन उपलब्ध कराए गए हैं। रांची पुलिस को यह वाहन पायलट और स्कॉट के लिए सौंपा गया है। सभी वाहनों को फीता काटकर और हरी झंडी दिखाकर एसएसपी और सिटी एसपी ने रवाना किया। रांची में इन दिनों छह देशों के हॉकी खिलाड़ी हैं। प्रतियोगिता में शामिल होने के साथ साथ शहर में इनका घूमना हो रहा है। ऐसे में उनकी सुरक्षा काफी अहम है। उनकी सुरक्षा में किसी तरह की परेशानी ना हो, इसलिए पुलिस को नए स्कॉर्पियो वाहन दिए गए हैं। पुलिस सूत्रों के मुताबिक रांची पुलिस के पास जो वाहन थे उसमें कई तरह की तकनीकी परेशानी की शिकायत मिल रही थी। ऐसे में सुरक्षा व्यवस्था पर संशय हो रहा था। इसको मद्देनजर रखते हुए हॉकी खिलाड़ियों की सुरक्षा के लिए नए वाहन दिए गए हैं। महसूस होने लगी है ठंड, अभी और गिरेगा तापमान। राज्य के इन हिस्सों में हुई बारिश। राज्य में ठंड अब महसूस होने लगी है। गर्म कपड़े निकलने शुरू हो गए हैं। दुर्गा पूजा के दौरान रांची समेत कई शहरों में लोग गर्म कपड़ों में पंडाल घूमते नजर आए। हालांकि कई लोगों ने इस हल्की हल्की ठंड में अब तक गर्म कपड़े नहीं निकाले, लेकिन मौसम में ठंडक अब बढ़ने लगी है। कई शहरों में रात के न्यूनतम तापमान में गिरावट आने लगी है। मौसम विभाग ने भी साफ कहा है कि राज्य के कई हिस्सों में न्यूनतम तापमान में गिरावट आएगी। 31 अक्टूबर तक मौसम साफ रहेगा। सुबह कोहरा और धुंध नजर आएगा।
धोनी बांट रहे पैसा घर, महिला को झांसा दे बच्चा चुरा ले गए शातिर। झारखंड में आपराधिक घटनाएं दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। लूटपाट, छिनतई और हत्याएं तो अपनी चरम पर है। बच्चों के अपहरण के मामले में भी झारखंड पीछे नहीं है, लेकिन इस बार जो हथकंडा अपराधियों ने अपनाया है वह बेहद चौंकाने वाला है। इस बार क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी के नाम पर बच्चे को किडनैप किया गया। दरअसल जिस बच्चे का अपहरण हुआ उसकी मां को धोनी को से पैसा और घर दिलाने के नाम पर झांसे में लिया गया। महिला की शिकायत पर अरगोड़ा थाने में केस दर्ज कर लिया गया है, लेकिन अब तक अपराधियों के बारे में कुछ पता नहीं चला है। पुलिस के अनुसार जिस महिला के बच्चों को अपराधियों ने चुराया है उसका नाम मधु देवी है। वह अपने दो बच्चों के साथ 22 अक्टूबर को हिनू स्थित दुर्गा पूजा पंडाल घूमने गई थी। तभी बाइक से एक महिला और एक पुरुष आए। महिला ने बुर्का पहना हुआ था। दोनों ने मधु से पूछा कि धोनी को जानती हो, तो महिला ने कहा हाँ। फिर दोनों ने धोनी के बारे में और अधिक मधु को बताया। साथ ही कहा कि धोनी अपने घर के पास गरीबों को पाँच पाँच हजार रुपए और घर बांट रहे हैं। यह सुनकर मधु खुश हो गई। वे दोनों मधु को लेकर हरमू स्थित बिजली ऑफिस के पास लेकर आए। एक घर को दिखाकर कहा कि यही धोनी का घर है। दोनों ने उसे उस घर के पास जाने को कहा। फिर बच्चे को यह कहकर अपने पास रख लिया कि वे बच्चे को तब तक रखते हैं, लेकिन जैसे ही मधु कुछ दूर गई, दोनों बच्चे को लेकर भाग निकले। झारखंड में खुलेंगे 1500 किसान समृद्धि केंद्र, किसानों के हित में मोदी सरकार की महत्वाकांक्षी परियोजना। भारत सरकार गुणवत्तापूर्ण खाद बीज बेचने वाली दुकानों को किसान समृद्धि केंद्र के रूप में विकसित कर रही है। किसानों को एक ही छत के नीचे खेती बाड़ी से जुड़ी जानकारियां और सुविधाएं मुहैया कराने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने यह महत्वाकांक्षी योजना शुरू की है। झारखंड के विभिन्न जिलों में 1500 किसान समृद्धि केंद्र खोलने की योजना है। अब तक यहां 400 से अधिक केंद्र चयनित किए जा चुके हैं। शेष की तलाश जारी है। किसान समृद्धि केंद्र गांव से लेकर जिला स्तर खोले जाएंगे। जिला स्तर पर इसके लिए कम से कम 2000 वर्ग फीट की दुकान होनी चाहिए, जबकि प्रखंड स्तर पर 200 और गांव स्तर पर 50 वर्ग फीट में केंद्र शुरू किया जा सकेगा। गांव स्तर के केंद्र पर किसानों के बैठने की व्यवस्था होगी, उत्पाद डिस्प्ले होगा, पास machine, QR code scan, scanner, short देखने की व्यवस्था, उत्पादों का एमआरपी, फसलों से संबंधित लिटरेचर, भूमि की गुणवत्ता संबंधित नक्शा, सरकार का अधिकृत मैसेज मिलता रहेगा। भारत निर्वाचन आयोग 27 से 9 दिसंबर तक मतदाता की सूची में नए नामों को शामिल किया जाएगा।
27 अक्टूबर से मतदाता सूची में नए मतदाताओं का नाम शामिल किया जाएगा। 9 दिसंबर तक नए मतदाताओं का नाम मतदाता सूची में शामिल करने के साथ साथ नाम पता में सुधार किया जाएगा और मृत मतदाताओं का नाम मतदाता सूची से हटाया जाएगा। अभियान के दौरान छात्रों नाम प्राथमिकता के आधार पर मतदाता सूची में शामिल किया जाएगा। लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटे भारत निर्वाचन आयोग ने बुधवार को झारखंड व बिहार के सभी निर्वाचक निबंधन पदाधिकारियों के साथ स्थानीय स्तर पर कई तरह की तैयारी की समीक्षा की है। सीएम की मां मेडिकल चेकअप के लिए दिल्ली गई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपनी मां रूपी सोरेन को मेडिकल चेकअप के लिए दिल्ली भेजा है। सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन साथ गई हैं। सीएम बुधवार को अपनी मां को लेकर रांची के एयरपोर्ट पहुंचे, जहां से उन्हें दिल्ली भेजा गया। पिछले दिनों सीएम की मां का स्थानीय अस्पताल में उपचार कराया गया था। इसके बाद उन्हें दिल्ली में बेहतर उपचार के लिए भेजने का निर्णय लिया गया है। पांच दिनों से लापता युवक का शव पत्थर खदान से बरामद, पुलिस पर लगा लापरवाही का आरोप। कोडरमा में गत 21 अक्टूबर से लापता युवक प्रदीप पंडित का शव गुरुवार को डोमचांच के अब्बादा पत्थर खदान से बरामद किया गया है। मामले को लेकर झुमरी तिलैया की सुनीता देवी ने अपने पति प्रदीप पंडित के अपहरण का आरोप लगाते हुए तिलैया थाना में आवेदन दिया था। उसके आवेदन में कहा था कि उनके पति दलजीत सिंह के यहाँ चालक का काम करते थे और 21 अक्टूबर को उनके साथ कोडरमा गए थे। उसके बाद से वापस घर नहीं लौटे हैं। परिजनों का आरोप है कि मामले में तिलैया पुलिस ने कोई गंभीरता नहीं दिखाई और प्रदीप पंडित की हत्या कर दी गई। इधर पुलिस ने शव को अंत्य परीक्षण के लिए सदर अस्पताल भेजा है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक एक लाख दस हजार गिववे में पार्टिसिपेट नहीं हुए हैं तो आप जल्द से जल्द इसमें पार्टिसिपेट हो जाएं, क्योंकि अब तक बहुत सारे लोग इसमें पार्टिसिपेट हो चुके हैं। तो आपके पास मौका है इस दिवाली एक लाख दस हजार का कैश रिवॉर्ड जीतने का। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां पर आप क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर किन्हीं को रजिस्ट्रेशन में दिक्कत आती है तो दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और सहायता प्राप्त कर सकते हैं। तो ये दिवाली खुशियों वाली होने वाली है, तो आप सब तैयार हो जाएं कैश जीतने के लिए। इसमें तिरपन लकी विनर को प्राइज दिया जाएगा। रिजल्ट की घोषणा 10 नवंबर यानी कि धनतेरस के दिन किया जाएगा। इसके अलावा हमारे वीडियोस में डेली अभी कूपन कोड दिखाया जा रहा है, उस कूपन कोड को हमारे वेबसाइट news jharkhand dot O R G में सबमिट करके वहां से भी कैश रिवॉर्ड जीत सकते हैं। तो ये आपके प्यार और सपोर्ट के कारण ही हो पाया है, तो आप लोग इसमें जरूर पार्टिसिपेट हों और कैश जीते। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ये आप ही का चैनल है और उम्मीद करते हैं कि अब तक तो चैनल भी सब्सक्राइब हो गया हो गया। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने खबरों की ओर। धन्यवाद।
बजट की तैयारी में हेमंत सरकार विभागों को दिया यह निर्देश। झारखंड सरकार ने वित्तीय वर्ष 2024-25 का बजट बनाने में लग गई है। वित्त विभाग ने सभी विभागों को 15 दिसंबर तक योजना बजट मांग पत्र भेजने को कहा है। विभाग ने 24 नवंबर तक स्थापना बजट और 8 दिसंबर तक राजस्व लक्ष्य का विभागों से प्रस्ताव की मांग की है। वित्त सचिव अजय कुमार सिंह ने चालू वित्तीय वर्ष की खर्च नहीं हो सकने वाली राशि 31 दिसंबर तक सरेंडर करने की हिदायत विभागीय प्रावधानों को दी है। वित्त विभाग ने अगले बजट के लिए योजना विकास बजट को लेकर सभी विभागों से केंद्र और राज्य से मिलने वाले आर्थिक संसाधनों की जानकारी मांगी है। साथ ही राजस्व प्राप्तियों का लक्ष्य भेजने का भी निर्देश दिया है। जानकारी के मुताबिक ये रिपोर्ट आने के बाद वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए योजना आकार तय होगा। भांजे को मामी से हुआ प्यार, मामा दूसरे राज्य में करता था मजदूरी, लौट कर दी भांजा और मामी की शादी। भांजे को अपनी मामी से प्रेम हो गया। घर वालों को पता चला कि मामा ने अपने भांजे से ही अपनी पत्नी की शादी करा दी। मामला पलामू जिले के पाटन थाना क्षेत्र के पकरी गांव की है। मामी और भांजा एक दूसरे के प्यार में ऐसे पड़े कि मामा ने अपनी पत्नी के साथ भांजे की शादी करा दी। भांजा ने गांव के यज्ञ मंडप में गांव वालों और रिश्तेदारों के सामने मामी के मांग में सिंदूर भरा। पकरी गांव के रहने वाले सुबई भुइया की शादी छह साल पहले मनातू थाना क्षेत्र के बिहरा गांव की रहने वाली रीता कुमारी के साथ हुई थी। सुबई का भांजा प्रिंस कुमार लस्सीगंज के ओरिया गांव का रहने वाला है। प्रिंस लंबे समय से अपने मामा के घर पकरी में रहता था। महामुकाबले का हुआ आगाज। कल से शुरू हो रहा झारखंड एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप, भारत का होगा दुनिया से सामना। झारखंड एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप के मुकाबले शुक्रवार से मोरहाबादी स्थित मरांग गोमके जयपाल सिंह स्टेडियम में खेले जाएंगे। प्रतियोगिता के लिए भारतीय टीम समेत कोरिया, जापान व मलेशिया की टीमों ने बुधवार को जमकर पसीना बहाया। वहीं प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए चीन व थाईलैंड की टीमें बुधवार को रांची पहुंच गई। दोनों टीमों का एयरपोर्ट पर गर्मजोशी से स्वागत किया गया। चैंपियनशिप के पहले दिन तीन मैच खेले जाएंगे। शादी से इनकार पर हैवान बनी लड़की, बॉयफ्रेंड को टांगी से काट डाला। पलामू जिला के नावा जयपुर थाना क्षेत्र से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहां प्रेमी ने शादी करने से इनकार किया तो प्रेमिका हैवान बन गई। लड़की ने अपने प्रेमी की निर्मम हत्या कर दी। प्रेमिका ने टांगी से काटकर अपने बॉयफ्रेंड को मौत के घाट उतार दिया। मृतक की पहचान धर्मेंद्र उरांव के रूप में हुई है। पुलिस को युवक का शव जंगल से बरामद किया है। साथ ही पुलिस ने घटनास्थल से खून लगी टांगी, दो मोबाइल फोन, खून लगे कपड़े भी बरामद किए हैं। बता दें कि पुलिस ने आरोपी प्रेमिका को गिरफ्तार कर लिया है।
गिरिडीह में युवा आदान प्रदान कार्यक्रम के तहत जिले के 20 आदिवासी युवक युवतियां सीआरपीएफ कैंप से लखनऊ रवाना। सीआरपीएफ सातवीं बटालियन कैंप से नेहरू युवा केंद्र के सहयोग से गुरुवार को जिले के 20 आदिवासी युवक युवतियों को युवा आदान प्रदान कार्यक्रम के तहत यूपी के लखनऊ के लिए रवाना किया गया। इस दौरान डिप्टी कमांडेंट नवीन विश्वकर्मा, सूबेदार मेजर पन्नालाल ठाकुर समेत सीआरपीएफ के कई अधिकारी और नेहरू युवा केंद्र के नैयर परवेज मौके पर मौजूद रहे। इस मौके पर डिप्टी कमांडेंट नवीन विश्वकर्मा ने कहा कि गृह मंत्रालय नक्सल प्रभावित इलाकों के आदिवासियों के लिए ऐसे कार्यक्रम पिछले कई सालों से चला रही है, जिसका मकसद उन्हें दूसरे राज्यों की संस्कृति से रूबरू कराना है। साथ ही उन्हें कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम से भी जोड़ना व तकनीक की जानकारी देना है, ताकि इन नक्सल प्रभावित इलाकों के युवा खुद को आत्मनिर्भर बना सकें। इन 20 युवाओं को विशेष बस से डिप्टी कमांडेंट नवीन विश्वकर्मा ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। लखनऊ रवाना किए जाने से पहले सभी युवक युवतियों को सीआरपीएफ अधिकारियों ने जूते और स्पेशल किट भी प्रदान किए। झारखंड में पिछले पाँच साल में पंद्रह लोगों की तस्करी, अब तमिलनाडु मॉडल अपनाकर सरकार ट्रैफिकिंग करेगा खत्म, सीएम कर चुके हैं समीक्षा। देश के अन्य राज्यों के मुकाबले झारखंड ह्यूमन ट्रैफिकिंग का सबसे बड़ा आसान स्थान बन गया है। एनसीआरबी, सीआईडी और राज्य में काम कर रही संस्थाओं के आंकड़े बताते हैं कि राज्य में बीते पाँच साल में जितने भी ट्रैफिकिंग के मामले आए हैं, उसमें लड़कियां सॉफ्ट टारगेट है। सरकार के आंकड़े बताते हैं कि राज्य में साल 2017 से लेकर 2022 के अंत तक पंद्रह लोग ह्यूमन ट्रैफिकिंग के शिकार हुए हैं, जबकि दर्ज मामले के आंकड़े आधे से भी कम हैं। ऐसे में इस समस्या के परमानेंट समाधान के लिए झारखंड सरकार तमिलनाडु मॉडल अपनाने जा रही है। दरअसल तमिलनाडु राज्य में एक एक्ट है। इस एक्ट को Tamil Nadu manual workers regulation of employment and condition of works act उन्नीस कहा जाता है। इस एक्ट में मैनुअल लेबर के 48 प्रकार डिफाइन किए गए हैं। इसी सूची में मैनुअल लेबर में घरेलू कामकाज करने वालों को भी रखा गया है। इस एक्ट में घरेलू कामगारों के साथ मैनुअल कामगारों को रजिस्टर करने का प्रावधान है। साथ ही इसमें वर्कर्स के लिए एक वेलफेयर बोर्ड गठित करने की बात कही गई है। यह एक्ट कामगारों के हक की बात करता है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग में काम दिलाने के नाम पर ले जाने या बेच देना प्रमुख बिंदु होता है। हजारीबाग बार संघ चुनाव में मारपीट पर मांगी रिपोर्ट। हजारीबाग बार काउंसिल के चुनाव में मारपीट और हंगामे को झारखंड बार काउंसिल ने गंभीरता से लिया है। झारखंड बार काउंसिल ने चुनाव कमेटी से घटना का पूरा ब्यौरा और वर्तमान स्थिति की जानकारी मांगी है, ताकि काउंसिल इस मामले में कार्रवाई कर सके। हजारीबाग बार एसोसिएशन का चुनाव 20 अक्टूबर को हुआ था। मतगणना के दौरान परिणाम को लेकर कुछ वकीलों ने हंगामा कर दिया था। वकीलों के बीच मारपीट हुई थी। मारपीट में कई वकीलों को चोटें भी लगी थी। मारपीट का वीडियो भी वायरल हुआ था। घटना के बाद दोनों गुटों की ओर से प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई है।
इस घटना के बाद झारखंड बार काउंसिल के सदस्यों ने भी नाराजगी जाहिर की है और कई बार संघों में इस तरह की हो रही घटना पर नाराजगी जताई है। सदस्यों ने झारखंड बार काउंसिल के अध्यक्ष से इस घटना पर सख्त कार्रवाई करने का आग्रह किया था। इसके बाद अध्यक्ष ने चुनाव कमेटी से रिपोर्ट मांगी है। झारखंड बार काउंसिल के सचिव ने हजारीबाग बार एसोसिएशन को इस संबंध में पत्र भेज दिया है। आउटडोर मरीजों को भी मिलेगा चिकित्सा खर्च, हाईकोर्ट ने इस मामले में दिया निर्देश। झारखंड हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण फैसले में कहा कि इंडोर और आउटडोर मरीजों का वर्गीय विशेषज्ञ चिकित्सक ही कर सकते हैं। यदि डॉक्टर मरीज को अस्पताल में बिना भर्ती किए उपचार प्रदान करते हैं तो वैसे मरीजों को सिर्फ इस आधार पर चिकित्सा क्षतिपूर्ति की भरपाई करने से इनकार नहीं किया जा सकता कि मरीज का इलाज आउटडोर में हुआ है। जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद और जस्टिस नवनीत कुमार की अदालत में यह महत्वपूर्ण फैसला सुनाया है। इसके साथ ही अदालत ने सरकार की अपील याचिका खारिज करते हुए एकल पीठ के आदेश को सही बताया। कोर्ट ने प्रतिवादी विनोद कुमार लाल की बेटी के आउटडोर इलाज में हुए खर्च का भुगतान करने का सरकार को निर्देश दिया। एकल पीठ ने भी आउटडोर मरीज के उपचार में हुए खर्च की भरपाई करने का निर्देश सरकार को दिया था। इसके खिलाफ सरकार ने खंडपीठ में अपील याचिका दायर की थी। ट्रैफिक ब्लॉक से दो ट्रेनें रद्द, आठ के रूट और एक का समय बदला। दक्षिण पूर्वी रेलवे के चक्रधरपुर और खड़गपुर मंडल में विकास कार्य को लेकर ट्रैफिक ब्लॉक लिया जाएगा। इस कारण आने वाले दिनों में विभिन्न तिथियों में ग्यारह ट्रेनें प्रभावित रहेंगी। इससे रांची मंडल होकर आने जाने वाली ट्रेनों के रूट और समय में परिवर्तन किया गया है, जबकि कई ट्रेनों को रद्द किया गया है। दूसरी ओर दशहरा संपन्न होने के बाद लोगों का छुट्टियों से लौटना शुरू हो गया है। रांची आने वाली ट्रेनों में काफी भीड़ चल रही है। सबसे अधिक भीड़ नई दिल्ली की ट्रेनों में है। वापसी की ट्रेनों में लंबी प्रतीक्षा सूची है। नई दिल्ली रांची राजधानी एक्सप्रेस के थर्ड एसी में 26 अक्टूबर से लेकर 7 नवंबर तक वेटिंग चल रही है। आनंद विहार हटिया एक्सप्रेस में भी स्लीपर श्रेणी में 26 अक्टूबर से 6 नवंबर तक लंबी प्रतीक्षा सूची है। जमशेदपुर हादसा, मृतक के परिजनों को एक एक लाख का मुआवजा देंगी दुर्गा पूजा केंद्रीय समिति। जमशेदपुर दुर्गा पूजा केंद्रीय समिति दोनों मृतक के परिजनों को एक एक लाख रुपए मुआवजा देगी। बुधवार को कीताडीह दुर्गा पूजा कमेटी के जनप्रतिनिधियों और जिला प्रशासन के साथ काली मंदिर कीताडीह में हुई बैठक के दौरान जमशेदपुर दुर्गा पूजा केंद्रीय समिति के अध्यक्ष अंचितम गुप्ता ने इसकी घोषणा की। साथ ही बिना किसी परेशानी के ढाक कलाकार के शव को पश्चिम बंगाल स्थित उसके आवास तक भेजवाने की मांग की। वहीं कीताडीह पूजा कमेटी के लोगों ने एसडीओ पीयूष सिन्हा को ज्ञापन सौंपकर मृतक के परिजनों को 10-10 लाख रुपए मुआवजा राशि दिलाने की मांग की है। बैठक में विसर्जन घाट पर बनी सड़क और एम्बुलेंस नहीं होने पर भी कई लोगों ने सवाल उठाया।
एचईसी की खराब आर्थिक स्थिति के कारण आवासीय परिसर की सुंदरता होती जा रही है खत्म। 170 से अधिक क्वार्टर जर्जर। एचईसी की आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण एचईसी आवासीय परिसर की सुंदरता भी धीरे धीरे खत्म होती जा रही है। रखरखाव के अभाव में एचईसी के 170 से अधिक क्वार्टर जर्जर हो गए हैं। पंचमुखी हनुमान मंदिर के पास बी टाइप में 50 आवास, धुरवा में 70 एसटी डीटी आवास व सेक्टर तीन में वेलनेस सेंटर के पास 50 आवास को खंडम घोषित कर दिया गया है। इन क्वार्टरों में ना तो दरवाजे हैं और ना ही खिड़की। हालांकि कुछ क्वार्टर में लोग अनधिकृत रूप से रह रहे हैं। ऐसे में हादसे से इनकार नहीं किया जा सकता है। वहीं प्रबंधन को भी मालूम नहीं है कि किस तरह के लोग इन क्वार्टरों में रहते हैं। वहीं जो क्वार्टर लीज जोन में नहीं है, उनकी हालत भी खराब है। एचईसी प्रबंधन इन क्वार्टरों की मरम्मत करीब 30 वर्षों से नहीं करा रहा है। इसमें रहने वाले लोग खुद अपने पैसों से मरम्मत कराते हैं। एचईसी के क्वार्टरों का निर्माण 60 के दशक में हुआ था। उस समय स्थायी और अस्थायी क्वार्टर बने थे। शुरुआत में नियमित रूप से क्वार्टरों का रखरखाव किया जाता था, लेकिन आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण 80 के दशक के बाद से क्वार्टरों की मरम्मत का काम पूरी तरह बंद कर दिया गया। वहीं प्रबंधन द्वारा क्वार्टरों में जलापूर्ति, नालियों की सफाई और बिजली संबंधी कार्य भी नहीं कराया जाता है।